अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ NadiyaTanvir। आज मैं आपको इस ज़बरदस्त से Ramzan Mubarak के cupcakes बनाना सिखा रही हूँ। अच्छा, vanilla cupcakes ना मैंने ऑलरेडी आपको ये वाले सिखाए हुए हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको ना डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी और इसका जो मेकिंग वाला इसकी वीडियो है सेपरेट वाली, उसका भी लिंक डाल दूँगी, ठीक है, आप देख लेना। तो जनाब ये बड़ी ही इजी recipe है और इससे बड़े ही सॉफ्ट और fluffy vanilla cupcakes बनते हैं। और ये बनते हैं ट्वेल्व cupcakes बनते हैं दो अंडों के साथ। और आपने ना जो cupcake लाइनर यूज़ करने हैं वो 11 सेंटीमीटर के यूज़ करने हैं या 10.5 सेंटीमीटर, ठीक है, 11 या साढ़े दस सेंटीमीटर के, क्योंकि मैंने जब 12 सेंटीमीटर में बनाए थे ना तो वो थोड़े रह गए थे आ, क्योंकि ये बैटर थोड़ा हो गया था उनके लिए, मेरे cupcake बड़े थे। अब ये देखें जी, अंडे हैं, अंडों के अंदर मैंने डाली पिसी हुई चीनी और मैंने इसके अंदर डाला vanila essence, oil और जनाब इसके बाद जाएगा buttermilk. buttermilk का आपको पता है, दूध लेके उसमें सिर्फ एक चम्मच सिरका डाल दो या एक चम्मच नींबू का रस डाल दो, तो वो क्या होगा, आपका buttermilk बन जाएगा, ठीक है। पूरा प्रोसेस मैं आपको बता चुकी हूँ। ये बहुत ही आसान और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको बीटर की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। बीटर के बगैर आप इतने ज़बरदस्त से बना लेते हो, क्योंकि अक्सर जो cupcakes होते हैं ना, हमें उनका डूम चाहिए होता है, तो डूम वाले cupcakes बनते हैं विदाउट बीटर, ठीक है। आप ये देखिए, मैंने इसमें baking powder डाला है और baking soda मैं डालूंगी। आपने recipe डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा, रिटर्न वैसे मैंने उधर भी लिखी हुई है। इसमें थोड़ा सा आज की recipe में थोड़ा सा स्लाइटली चेंज है, क्योंकि इसमें मैंने थोड़ा सा जो है ना आ, आ, मैदा जो है थोड़ा सा ज़्यादा रखा था, लेकिन आप सेम recipe फॉलो करना जो उस वाली recipe में मैंने डाला हुआ है, ठीक है। तो जनाब रोज़े गुजरे हैं जी बड़े मज़े के। रमज़ान अल्लाह का शुक्र है आज दसवां रोज़ा है, इतने अच्छे गुजर रहे हैं, पता ही नहीं चल रहा कि कहाँ पे जा रहे हैं दिन। और मौसम आजकल बड़ा ज़बरदस्त है, गर्मी स्टार्ट हो गई है, लेकिन शुक्र है कि अभी इतनी नहीं हुई, वरना चार पाँच साल पहले जो गर्मियों के रोज़े थे, ओए होए होए चीखें निकल गई थी। <laughs> और जब रोज़ा खुलता था ना तो बस दिल करता था पानी पी जाओ, जामे शीरी पी जाओ, और बस इतनी ज़्यादा गर्मी थी उन दिनों में। अब तो माशाअल्लाह कहते हैं जी आगे आने वाले सारे रोज़े सर्दियों में आएंगे। अब ये देखिए जनाब, मैंने मैदा, baking powder, baking soda सबको मिक्स मिक्स करके छान लिया है और अब मैं इसको हल्के हाथ से मिक्स कर रही हूँ। और इनको आपने बेक करना है 180 degree पे, lower rod पे हमेशा। अच्छा, आज मैंने क्या गलती कर दी, जितना आप एक्सपीरियंस हो भी जाओ ना, फिर भी इस एक्सपीरियंसड हो के बिना आप कहीं ना कहीं गलती करते हो। आज मुझे पता नहीं क्या शौक चढ़ा, मैंने कहा चलो ऊपर वाली रॉड ऑन करके ना ज़रा इस पर कलर ले आते हैं, तो बस मेरे से गलती हो गई, नहीं करना चाहिए था <laughs> मुझे, क्योंकि ना वो डब खड़ब्बा सा बन गया, जैसे कि ना पैचेस में कलर आया उसके, सही वाला कलर नहीं आया, तो मैं थोड़ी सी ना उदास सी हो गई। लेकिन खैर टेस्ट वाइज बहुत ज़बरदस्त है, क्योंकि ये मैंने बनाए थे कल रात। अच्छा, अब ये देखो, मैं आपको ना ये टाइम आप नोट कर लो कि मैं आपको ना ज़रा टाइम लैप्स करके दिखाती हूँ। इतना तेज़ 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 बनते हैं ना, बड़े अच्छे लगते हैं। मेरे पूरे ट्वेंटी से ट्वेंटी वन मिनट में बन गए थे।
अब आप देखो इनका डूम कितना प्यारा आया, इनका सब कुछ इतना अच्छा आया था, लेकिन बस मेरी गलती कि मैंने इनको ना ऊपर से कलर देने का सोच लिया और जैसे ही मैंने देखा इनका कलर चेंज हो रहा है, मैंने तो फटाफट ओवन से निकाले। ये जो आपको थोड़े से डार्क लग रहे हैं ये पीछे वाली साइड पे थे, पीछे वाली रॉड की तरफ थे, और ये जो लाइट कलर वाले हैं ये ऊपर वाली। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है कि आपने जब भी अपने cupcakes को बेक करना है, आपने लाजमी लाजमी उनको चाहे गर्म ही हो, आपने चीनी और पानी वाला, जैसे कि एक चम्मच चीनी और थोड़े से कप में पानी लेके उसको मिक्स करके उसके ऊपर ब्रश कर देना, उससे ये मॉइस्ट रहते हैं, ड्राई नहीं होते, हार्ड नहीं होते, ठीक है। ये देख लो आप, क्योंकि मैंने फ्रिज में रखे थे क्लिंग रैप करके ना, इनके ऊपर ऐसे क्लिंग रैप पूरा चढ़ा के फ्रिज में रख दिए थे। मैंने सुबह के वक्त इनको बेक करना था। आप इनका टेक्सचर देख लो, हर चीज़ आप देख लो, क्योंकि ये जो है नीचे से भी नहीं इतनी जल्दी बर्न होते, वरना अक्सर cupcakes नीचे से vanilla वाले बर्न हो जाते हैं, ठीक है। आप ये देख लो। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी भाई कस्टमाइजेशन कर लेंगे। अच्छा जी, हुआ ये कि मैंने ना लास्ट ईयर मंगवाई थी स्टैम्प्स, तो मैंने उनको ना ज़्यादा गौर नहीं किया था। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे साथ कितना आज ना हुआ थोड़ा सा गलत, कि जो स्टैम्प्स थी ना वो भी एक थोड़ी सी गलत आ गई, मैं दिखाती हूँ। अब ये मैं सी ग्रीन कलर की फॉन्डेंट बना रही हूँ। मैंने ब्लू और ग्रीन कलर का थोड़ा दोनों कलर डाले थोड़े थोड़े, और उसके बाद ये प्यारा सा सी ग्रीन कलर आ गया। ब्लू कलर की तो ऑलरेडी मेरे पास फॉन्डेंट थी। अच्छा जी, हमें बहुत प्यारा मैसेज आया था जी, जोहरा बीबी अरशद, जोहरा बीबी अरशद, यस, बहुत अच्छा प्यारा मैसेज था इनका। हलीमा जावेद का बहुत प्यारा मैसेज था, क्रीमी क्रिएशंस का बहुत प्यारा मैसेज था, सो सबा रियाज का, आयशा कामरान का, इंडिया वाली नूर जहाँ का, अजिया फ़िरोज़ का भी बहुत ही प्यारा मैसेज था। <laughs> अजिया मुझे बहुत हंसी आई थी आपका मैसेज पढ़ के, thank you. अच्छा जी, शान निहाल ने कहा मेरे बेटे की बर्थडे है ट्वेंटी सेकेंड को, नादिया भूलना मत। अच्छा शान निहाल, मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी मैं ना भूलूँ। और इसके अलावा हमें इजी कुकिंग प्लस के भी डेली मैसेजेस आते हैं, हमें सरवत बेक के भी आते हैं, हमें बहुत सारे प्यारे लोगों के मैसेजेस आते हैं और इतना अच्छा लगता है मुझे आप सबके मैसेजेस और कमेंट पढ़ के ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो जनाब ये देखिए, ये वाला मैंने प्रोसेस आपको ऑलरेडी दो तीन दफ़ा दिखा चुकी हूँ कि आपने अपनी फॉन्डेंट में ओम्ब्रे इफ़ेक्ट कैसे लाना है। वो ऐसे आता है कि दो रंगों की फॉन्डेंट को इस तरह से रख के आपने बस बेलते जाना है सेंटर की साइड से, जितना ज़्यादा आप बेलोगे उनका खुद ब खुद ओम्ब्रे इफ़ेक्ट आता जाएगा। अच्छा, मैं ना लिंक डाल दूँगी इसका भी, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूँगी। अच्छा, मैं एंड स्क्रीन भी लगाती हूँ, आप लोग एंड स्क्रीन देखते हो, उसमें मैं अक्सर जो रिलेटेड वीडियो होती है ना वो ज़रूर डालती हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ जाए या कोई चीज़ मिसिंग हो तो आप लोग आसानी से इसको देख लो। अच्छा, अब ये देखो, ये थी जी Ramzan Mubarak की स्टैम्प। आप देख रहे हो Ramzan Mubarak लिखा हुआ है जनाब, सामने की साइड पे ही हमें बिल्कुल सही नज़र आ रहा है। तो ये हो गया था गलत, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। जब मैंने इस पर पूरा इम्बोज कर दिया, मैंने कहा वही Ramzan Mubarak तो उल्टा दिख रहा है, क्योंकि जब हम इम्बोज करते हैं तो हमें पहले चीज़ उल्टी नज़र आनी चाहिए, जैसे ही इम्बोज करेंगे तो फिर ही हमें वो सीधी नज़र आएगी ना।
ये मेरे साथ हुआ, इतना प्यारा मैंने किया था, ये पूरा मेरा वेस्ट हुआ। इतना मुझे गुस्सा भी आया, मुझे लग रहा है मैंने बेक हाउस से मंगवाई थी, मुझे याद नहीं आ रहा। हाँ, बेक हाउस से मैंने मंगवाई थी, बस गलती मेरे से ये हुई कि मैंने उसी वक्त ला के ना सामान देखा नहीं और मैंने एज़ इट इज़ रख दिया। खैर फिर मेरे पास ये मस्जिद वाला एक प्लंजर पड़ा था, वो मैंने इसके ऊपर रखा और एक दूसरा भी मेरे पास Ramzan Mubarak की स्टैम्प थी, वो फिर मैंने इस पर काट के उसको इम्बोज किया। लेकिन मुझे बहुत गुस्सा आया, मैं आपको ना अभी दोबारा क्लोजली भी दिखाऊंगी कि देखिए मेरे साथ क्या हुआ ना ये। अच्छा जी, इसके बाद हम आ, मैं आपको बताती हूँ, ये मैंने एक और स्टैम्प यूज़ किया। अच्छा, स्टैम्प्स आप लोग लिया करो, बेक हाउस से मिल जाती है, इंस्पायर्ड बेकिंग से मिल जाती है, बेक अवे से मिल जाती है। ये इतनी ज़बरदस्त चीज़ें हैं कि आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ता, कोई तरद्दुद वगैरह ना, फटाफट से आपका काम भी हो जाता है, एक कस्टमाइज से लुक भी आ जाती है और नीटनेस आ जाती है। बाकी कलर कम्बिनेशन तो देखें ना आपने अपना खुद करना होता है। अब ये देखिए मैंने सारी स्टैम्प्स को यूज़, तीन स्टैम्प मैंने लगाई थी। अब ये देखें इनके ऊपर मैं करूँगी अब गोल्ड डस्ट। आपको पता है ना, गोल्ड डस्ट को लेके उसमें थोड़ा सा oil डाल के आपने मिक्स कर लेना है उसको, और ये बारीक से ब्रश लेके ना आपने इनको जो इम्बोस हुई हुई चीज़ें हैं ना उस पर आपने हल्के हाथ से फिल कर लेना। अच्छा, दूसरी बात यह है कि पर्सनली ना मुझे ना इम्बोसर इतने पसंद नहीं है, मुझे आउट गोज़र, ये जो मैं यूज़ की है ना स्टैम्प, ये आउट गोज़र स्टैम्प है, यानी आप प्रेस करते हो तो उभर के इम्बो सामने आती है कोई चीज़। जो आउट गोज़र होती है ना वो बेस्ट है। इम्बोसर जो है ना उसके अंदर फिलिंग करना कैविटी में बड़ा मुश्किल होता है, अक्सर गंद मच जाता है, तो मुझे वो थोड़ी कम पसंद है। लेकिन ये देखें जनाब, ये वाले cupcakes में मैंने ये चांद बना लिया था, ये सारा ही नीचे प्रिंट हुआ हुआ था, उसके ऊपर मैं हल्के हाथ से गोल्ड डस्ट से काम कर रही हूँ, ठीक है। ये देखो आप कितना, अगर ख़ुद बनाने बैठो तो कितना टाइम लग जाए, लेकिन स्टैम्प आप एक दफ़ा बाय करते हो ढाई सौ तीन सौ की मिल जाती है, लेकिन आपका काम आसान हो जाता है। अच्छा, हमने थोड़ी सी कस्टमाइज स्टैम्प्स भी अभी बनवाई हैं, वो मैं इंशाल्लाह आपको कल दिखाऊंगी। तो वो जो है ना मेरे ख्याल से साढ़े चार सौ चार सौ इस तरह से हमें पड़ी है एक ना, लेकिन अच्छी है वो। अब ये देखो मस्जिद वाला भी कितना, ये मस्जिद वाला जो था ना ये इम्बोसर था, इसको फिल करना ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब ये देखो कितनी प्यारी दुआ लिखी है, ये भी हमने कस्टमाइज़ बनवाई थी आज से तीन साल पहले, मैंने और मेरी दोस्त हैं दो चार, हमने मिल के इकट्ठी बनवाई थी। तो ये बहुत ही प्यारी मुझे स्टैम्प लगती है। और दूसरी बात कि इसका ना मैसेज बड़ा मुझे खूबसूरत सा लगता है। अब ये मैंने बना के सुबह रख दिए थे, फिर मैंने चार बजे इन्हें cupcakes पे रखा था ताकि थोड़े से हार्ड हो जाए, थोड़े से नज़र आए। आपने फूलों वाला मोल्ड भी देख लिया जो मैंने यूज़ किया था कि मैंने फूल किस तरह से ब्लू वाले निकाले थे और दूसरा वाला भी, ठीक है। बाकी तो सारा कुछ आप लोग देखते ही रहते हो मेरे पेज पे। आप लोग ना मेरे चैनल की ना प्ले लिस्ट ज़रूर देख लिया करो, I request. ये देखें जनाब, अब सामने से देखो कि Ramzan Mubarak बिल्कुल सामने से क्लियर नज़र आ रहा है, हालांकि यहाँ पे सामने से उल्टा नज़र आना चाहिए था, ये गलत था इसमें, ठीक है ना। और ये वाली स्टैम्प है जी, ये जो मैंने अभी उर्दू में लिखा है ना आमीन, जिस इस ये वाली थी। तो जनाब ये फिर ना थोड़े से हार्ड होने चाहिए, अदरवाइज़ ना ये स्लिप हो जाएंगे। अब ये देखो क्रीम का भी मैं वही कलर बना रही हूँ, लेकिन थोड़ा सा लाइट बना रही हूँ मैं ग्रीन, और मिल्किस का ग्रीन कलर है, मिल्किस का ही ब्लू कलर है।
इनको मैं मिक्स मिक्स करके हमारे पास लाइट सा टर्कस सा कलर कह लो, लाइट सा सी ग्रीन सा कलर हमारे पास आ जाता है, ठीक हो गया। और इसके बाद हम इसको कर लेंगे एम वन वाली नोज़ल में डाल के पाइप, क्योंकि एम वन से अच्छी कोई नोज़ल नहीं है। जब आपने जल्दी से काम मुकाना होना तो फिर एम वन से अच्छी कोई नोज़ल नहीं है। तो जनाब साथ साथ हम लोग ना अपनी रेसिपीज़ भी शेयर करती रहा करूँगी मैं, और साथ साथ ये इस तरह का ऑर्डर वर्क भी, क्योंकि अभी काफ़ी सारे ऑर्डर्स आ गए हैं और मज़े की बात यह कि वो मेरे हैं रेगुलर क्लाइंट्स के, हाय जिनको मैं मना नहीं कर सकती, समझ नहीं आ रहा मैं किस तरह से करूँ। खैर अब ये cupcake ये हैं, इंशाल्लाह कल आप दूसरे वाले cupcake सीखोगे, ठीक है। और उसके बाद फिर रमज़ान का केक है, दो चार चीज़ें और भी हैं। बाकी आखिरी अशरे में तो मेरी कोशिश होती है मैं कोई ऑर्डर ना लूँ, क्योंकि इबादत भी करनी होती है, घर के काम भी होते हैं, मुश्किल हो जाता है, ठीक है। अब ये देखें आपने ना इनको सिंपल सिंपल ही पाइप पक कर लो, क्योंकि ऑलरेडी इतना प्यारा है, इनके ऊपर स्टैम्प्स लगनी है, तो फिर इतनी ज़्यादा फैंसी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अच्छा मेरे साथ क्या होने लगा, अक्सर ना ये जो क्रीम होती है ना हाथ पे लग जाए या थोड़ी सी पाइपिंग बैग पे लग जाए ना, तो मैं उसे चम्मच से उठा के ना खा लेती हूँ। हाय मेरा तो रोज़ा था, <laughs> शुक्र है मैंने खाई नहीं। <laughs> इतनी इंसान को आदत पड़ जाती है, आपके ज़हन से निकल जाते हैं ना। लेकिन माशाल्लाह अब तो खैर दस दिन हो गए हैं और अल्लाह का शुक्र है बचपन से कभी रमज़ान छोड़े ही नहीं हमने। जैसे कि नमाज़ में भी तो चलो फजर में कभी कभी इंसान ना कर ही लेता है कि चलो यार सो जाओ सो जाओ कोई बात नहीं, बाद में पढ़ लेंगे, हालांकि बड़ी गुनाह की बात है। लेकिन रोज़ों में कोई माफ़ी नहीं थी हमारे घर में कि रोज़ा नहीं छोड़ना जनाब। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो ऐसी आदत पड़ी है, बच्चों की भी पड़ी है। किंज़ा नहीं रखती माशाल्लाह, शान फ़ातेह तो रखते हैं, मैं और तनवीर माशाल्लाह हम सभी रखते हैं, किंज़ा के नहीं होते हैं। अभी छोटी है ना, नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह उसको पहला रोज़ा रखवाऊंगी, अल्लाह ताला सेहत ज़िंदगी के साथ रखे। अब ये देखिए जनाब, बाकी मैं इस पर डेकोरेशन कर रही हूँ। फॉन्डेंट के अंदर मैंने कुछ नहीं डाला था क्योंकि cupcake खाने थे हमने, फिर ये ज़्यादा हार्ड हो जाए तो खाए नहीं जाने थे, इसमें कोई टाइलोस मैंने नहीं डाला, ठीक है। अच्छा जी, ये बॉक्स कितने का दे सकते हैं जनाब? इसके अंदर कोई मैंने फिलिंग नहीं की थी कैरमल वगैरह की, तो ये आप सिक्सटीन हंड्रेड का बॉक्स, सिक्सटीन कह रही हूँ सॉरी, एटीन हंड्रेड का आप देख सकते हो। अगर आप इसमें कैरमल फिल करोगे तो आप टू थाउजेंड का दोगे, ठीक है। और ना इसके बाद आपने जो है ये बॉक्स आप एटीन हंड्रेड या अगर आप देख लो कि साइज़ थोड़ा छोटा है तो आप इसको कर लोगे सिक्सटीन हंड्रेड का, इससे कम आपने नहीं देने क्योंकि नुकसान है। देखो फॉन्डेंट ब्लू बनाओगे इतना टाइम है, ये गोल्डन स्प्रिंकल्स हैं, बॉक्स हैं, सब चीज़ें बहुत एक्सपेंसिव हैं, तो मैं तो ये अठारह सौ से एक रुपया भी कम नहीं देती, ठीक है। अगर मैं इसके ऊपर पूरी टिकिया रखूँ यानी कि छः की छः रख दूँ ऊपर, मतलब कस्टमाइज़ करके, तो वो कितने के हो जाते हैं, वो फिर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, टू थाउजेंड इस तरह का बॉक्स हो जाता है। तो जनाब ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह कल नई recipe या नए cupcakes के साथ मैं हाज़िर होंगी और मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। और अच्छे अच्छे से रोज़े रखिएगा और अच्छे से खोलिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। बहुत सारा प्यार, अल्लाह हाफिज़।